So welcome students to another new video. आप सब जानते हैं आज एक प्रेस मीट में हमारे आसाम के सीएम जी ने कहा कि अगर फर्स्ट जुलाई में कोरोना की जो पॉजिटिविटी रेट है अगर टू परसेंट के नीचे आते हैं तो 15 या 20 जुलाई से एग्जामिनेशन आप लोगों के स्टार्ट हो जाएंगे। अगर टू परसेंट के अबाव रहते तो एग्जामिनेशन कैंसिल हो जाएंगे, तब गवर्नमेंट इंटरनल असेसमेंट के तरफ जाएगी। फिर से कंफ्यूजन, एक भी स्टेटमेंट अच्छे से प्रॉपर नहीं आ रहे कि स्टूडेंट इसके ऊपर बेस करके आपने जो प्रिपरेशन कंटिन्यू करे। हर रोज एक ना एक ऐसे स्टेटमेंट आ रहे स्टूडेंट्स को और ज्यादा कंफ्यूज करे और ज्यादा स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रहे। उस दिन मीटिंग में हमारे एजुकेशन मिनिस्टर जी ने कहा कि जुलाई महीने में एग्जाम होने के चांसेस नहीं है, सिचुएशन ठीक नहीं हो गया, हेल्थ डिपार्टमेंट ने भी ऑर्डर नहीं दिया, तो अगस्त एक तारीख से पंद्रह तारीख के अंदर एग्जामिनेशन हो सकते हैं, कंफर्मेशन नहीं थी। आज हमारे सीएम सर ने फिर एक स्टेटमेंट दिए, उसमें उन्होंने कहा कि अगर टू परसेंट के नीचे जाएंगे तो एग्जाम होंगे, टू परसेंट के ऊपर आएंगे एग्जामिनेशन नहीं होंगे। और उन्होंने कहा कि जुलाई फिफ्टीन से ट्वेंटी के अंदर ही एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएंगे। क्या चल रहा है स्टूडेंट्स के लाइफ को लेके, मतलब उनको एक कंफर्मेशन ही नहीं दे पा रहे, फाइनल डेट्स ही नहीं कह पा रहे क्या एग्जामिनेशन कौन सा डेट में होंगे, क्या एग्जामिनेशन होंगे या नहीं होंगे। कल की जो कोरोना की रेट है वो three point two six percent के ऊपर है, तो मुझे जितना लगता है एक तारीख के अंदर आने के टू परसेंट के नीचे आने के चांसेस कम है। फिर भी आप लोग प्रिपरेशन लीजिए, कोई भरोसा नहीं है, एग्जामिनेशन हो भी सकते हैं, अगर गवर्नमेंट चाहे तो एग्जामिनेशन हो जाएंगे, कोई भरोसा नहीं है। तो आप लोग थोड़ा कंफर्म रहिए कि एग्जामिनेशन होने के चांसेस ज्यादा है और आप लोग अपना प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए। देखते हैं एक तारीख तक फिर से वेट करिए, फिर एक तारीख को और एक कुछ न्यूज आएगी, उससे पहले भी कुछ न्यूजेस आ सकते हैं और आप लोग कंफ्यूजन में डाले जाएंगे। लेकिन आप लोग टेंशन मत लीजिए, कंफ्यूजन में मत जाइए, आप लोग अपना प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए, आप लोग पकड़ लीजिए एग्जाम होगा, ये सोच के आप अपना प्रिपरेशन रखिए। और जिस दिन ऑफिशियल नोटिस आ जाएगी उस दिन जाके आप लोग कंफर्म हो जाएगा कि एग्जामिनेशन नहीं आएगा। और जो ये स्टेटमेंट्स है, स्टेटमेंट्स पे क्या करेंगे आप, भरोसा करके भी फायदा नहीं है। हर रोज कुछ ना कुछ ऐसे कंफ्यूज स्टेटमेंट्स आ रहे हैं गवर्नमेंट के तरफ से भी और एजुकेशन डिपार्टमेंट के तरफ से भी। और जो भी अच्छे अपडेट्स आएंगे मैं आप लोगों को वीडियो के थ्रू दे दूंगा। So thank you students for joining me.